Hello students, welcome to my channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एमए एजुकेशन के स्ट्रक्चर एंड सिलेबस के बारे में, यानी कि कौन कौन से सब्जेक्ट के आपके एग्जाम होंगे और क्या क्या उनका सिलेबस रहेगा। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए मैं बताऊंगी, क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैम हमें आइडिया नहीं है, हमारे फर्स्ट सेमेस्टर में जो भी पेपर्स हैं उनके अंदर कौन से टॉपिक्स हमें पढ़कर जाने चाहिए, आप उनका थोड़ा आइडिया दे दीजिए। तो डेफिनेटली मैंने पूरा एनालिसिस किया है आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स का, असाइनमेंट्स क्वेश्चंस का और आपके सिलेबस का। उसके बाद मैं ये वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ। आपके जल्द ही एग्जाम भी स्टार्ट हो गए हैं इसके एमए एजुकेशन के, तो आपके लिए यहाँ पर मैं फर्स्ट सेमेस्टर वाले स्टूडेंट्स के लिए सारे ही टॉपिक्स यहाँ पर बताऊंगी। अगर सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स को भी चाहिए तो आप कमेंट में बता दीजिएगा, मेजॉरिटी रहती है तो मैं उनके लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और टॉपिक्स लेकर के आऊँगी। फिलहाल यहाँ बात करती हूँ आपके कोर्स के स्ट्रक्चर की, तो आप सभी को पता होगा एनईपी के तहत यानी न्यू एजुकेशन पॉलिसी के थ्रू आपके प्रोग्राम में चेंजेस आ चुके हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं आपके यहाँ पर सेमेस्टर वाइज कोर्स को कर दिया गया है और यहाँ पर आपके टोटल फोर सेमेस्टर रहने वाले हैं। फर्स्ट सेमेस्टर में आपके सॉरी फर्स्ट ईयर में आपके ये दो सेमेस्टर के अंदर ये सब सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने होंगे। फिलहाल हम यहाँ पर इन वाले सब्जेक्ट्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की बात करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करेंगे। जिसके आप सभी को पता होगा कि आपके फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर आपके कुछ चार सब्जेक्ट्स रहेंगे, जिसमें से educational administration, management and finance, second है educational measurement in and evaluation, educational guidance and counselling और जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी। ये चार सब्जेक्ट आपके थ्योरी के रहने वाले हैं। उसके बाद लास्ट टॉपिक आपका प्रोजेक्ट वर्क का रहेगा। इसको लेकर भी स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज है। तो गाइज जैसे ही इसके बारे में आपकी डेट्स आती हैं वेबसाइट पर, मैं आपको तुरंत उसके लिए कंफर्म कर दूंगी, आपको बता दूंगी कि किस तरह से आपका ये प्रोजेक्ट वर्क रहने वाला है। ये सेपरेट वीडियो भी इसके लिए लेकर आ जाऊंगी, वो आप कमेंट्स में बता दीजिएगा अगर आपको इसके ऊपर वीडियो चाहिए। तो आपके चारों कोर्स जो है, चारों सब्जेक्ट से मैक्सिमम मार्क्स हंड्रेड मार्क्स के पेपर आपके रहते हैं यहाँ पर, क्योंकि इसके अंदर असाइनमेंट्स भी आपके इंक्लूड होते हैं, तो टोटल हंड्रेड मार्क्स ये बैठ जाते हैं। क्रेडिट फोर क्रेडिट मतलब आपके हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम ये रहेगा। टोटल ट्वेंटी क्रेडिट इसमें आपको अर्न करने होंगे। ये फर्स्ट वाले सेमेस्टर के अंदर। जब आप सेकंड सेमेस्टर अपना देंगे तो देखिए ये सब सब्जेक्ट्स आपके पास रहेंगे। जो स्टूडेंट्स अपने सब्जेक्ट्स ऑप्ट करेंगे आगे चल के, वो इसमें चेक कर सकते हैं कि आपको कौन कौन से सब्जेक्ट्स ऑप्ट करने होंगे। उसके बाद थर्ड सेमेस्टर के अंदर आपके ये कुछ सब्जेक्ट्स रहेंगे एंड लास्ट सेमेस्टर के अंदर आपके ये सब्जेक्ट्स रहने वाले हैं। तो यहाँ पर पूरा सिलेबस या पूरा जो डिटेल है आपके सब्जेक्ट्स की वो भी मैंने आपको शो कर दी है। चलिए अब स्टार्ट करती हूँ वन बाय वन करके आपके सब्जेक्ट्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। तो फर्स्ट सब्जेक्ट फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के लिए जैसे कि मैंने आपको दिखा दिया वो रहेगा educational administration and management. Hindi में कहा जाए तो शैक्षिक प्रशासन, प्रबंधन एवं वित्त। और ये आपका पेपर बाइलिंगुअल होता है, मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों में आप इसको परस्यू कर सकते हैं। जैसे ही आपकी बुक्स आई होंगी उसी उसी लैंग्वेज में आप अपना आंसर लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर एम ए एजुकेशन 101 की बात करूँ तो देखिए यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या रहेंगी गाइज। देखिए यहाँ पर इस बार कोर्स आउटकम्स आपको दिए गए हैं कि आपको क्यों ये कोर्स कराया जा रहा है या फिर इस सब्जेक्ट को इस कोर्स में क्यों डाला गया है उसके बारे में बताया है। तो ये यहाँ पर सिर्फ पॉइंट्स नहीं है, यही आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे गाइज, बिल्कुल, क्योंकि इनके आउटकम कहने का मतलब, कोर्स के आउटकम का कहने का मतलब है वो जो यूनिवर्सिटी है वो आपको इस कोर्स को दिलाने के बाद क्या सिखाना चाहती है, आपको किन चीज़ों के बारे में बताना चाहती है। तो अगर वो आपको बताना चाहती है इन सब टॉपिक्स के बारे में तो डेफिनेटली इनसे आपको क्वेश्चंस यूनिवर्सिटी देगी। तो यहाँ पर क्वेश्चन है to understand the concept and trends in educational administration and management, यानी कि आपको शैक्षिक प्रशासन और प्रबंधन की अवधारणा और प्रवृत्तियों की समझ होनी चाहिए। और अभी आप मैं जब आपको पेपर दिखाऊंगी आपके 101 वाले सब्जेक्ट का, तो आप उसमें देखेंगे आपको क्लियर भी हो जाएगा, मेरी बात पर यकीन भी आ जाएगा कि उसमें सेम टू सेम ये क्वेश्चन यहाँ तक ये ऐसे करके दिया गया है आपको कि शैक्षिक प्रशासन की तथा प्रबंधन की अवधारणा व उसकी डेफिनेशन बताइए। इस तरह से आपका क्वेश्चन अवधारणा पर पूछा जा चुका है। सेकंड आपको तो ये क्वेश्चन आपको समझ आ गया होगा यहाँ से। और उसके बाद आपसे पूछा गया, मैं टॉपिक्स बताऊंगी, पहले आपको समझा रही हूँ कहाँ से क्वेश्चंस किस तरह से आपकी प्रिपेयर करती है यूनिवर्सिटी। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन आपका सेकंड जो ऑब्जेक्टिव है या आउटकम है वो है शैक्षिक योजना और वित्त की व्याख्या करना। तो आप समझ गए होंगे, आपको ये भी प्रिपेयर करना है। थर्ड आपका ऑब्जेक्टिव रहेगा शैक्षिक प्रशासन और प्रबंधन के विभिन्न सिद्धांतों का उपयोग करना। इसके अंदर आपके बहुत सारे प्रिंसिपल्स दिए गए हैं आपके बुक के अंदर, उनको आपको प्रिपेयर करना होगा। इंपॉर्टेंट कौन से रहेंगे वो भी मैं आपको क्वेश्चंस के थ्रू शो करूंगी। उसके बाद नेक्स्ट आपका जो आउटकम रहेगा फोर्थ यूनिट में से वो रहेगा शिक्षा में नेतृत्व के विभिन्न शैलियों के बारे में चर्चा करना। और जब मैं पेपर दिखाऊंगी सेम टू सेम क्वेश्चन, बिल्कुल इसी चीज़ को क्वेश्चन बना करके आपके पेपर में आपको लिखा हुआ दिख जाएगा। तो ये जो आपके नेतृत्व की विभिन्न शैलियाँ हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए मैं आगे डिटेल में इसको बताऊंगी आपको। उसके बाद भारत और विदेशों में शैक्षिक प्रशासन की राष्ट्रीय प्रणालियों को समझना नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए ये रहने वाला है। अब बात करते हैं type of course, core course ये आपका रहेगा। मिनिमम पासिंग मार्क्स अगर आप देखें 100 में से आपको कितने मार्क्स लाने होंगे पास करने के लिए, तो ये भी यहाँ पर आपके लिए लिखा गया है। 36 मार्क्स पर आप पास हो जाएंगे, पर आप कोशिश कीजिएगा कि आप अच्छा स्कोर करें, सिर्फ पासिंग मार्क्स ना लाएं। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ आपके फर्स्ट यूनिट से, जो कि फर्स्ट यूनिट में आपके ये सब्जेक्ट चारों सब्जेक्ट्स रहेंगी ब्लॉक फर्स्ट के अंदर। तो इन ब्लॉक फर्स्ट में आपसे फर्स्ट यूनिट में से जो टॉपिक है पूरा वो कवर करा गया है एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन एंड मैनेजमेंट को, जिसमें इसकी मीनिंग एंड नेचर के बारे में दिया गया है। तो बहुत सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। इंडिया के रेफरेंस में बताया गया है कि इंडिया में एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन कैसे आया, उसके बाद मैनेजमेंट इसमें कैसे इन्वॉल्व हुआ। पहले मैनेजमेंट नहीं होता था बट धीरे धीरे करके उस चीज़ को इसमें इन्वॉल्व कर दिया गया।
तो ये सब पॉइंट्स आपको पढ़ने पड़ेंगे। ये वाली यूनिट फर्स्ट जो है आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करनी है। इस यूनिट में से डेफिनेटली आपको एक क्वेश्चन लॉन्ग के अंदर भी देखने के लिए मिलेगा, वो 16 मार्क में भी आ सकता है और वो 10 मार्क के अंदर भी आ सकता है। तो ये क्वेश्चन, ये वाली यूनिट को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, इसको पूरा डिटेल में बल्कि याद करके इसमें जितने भी मीनिंग दी गई हैं या डेफिनेशंस दी गई हैं वो आपको अच्छे से प्रिपेयर कर लेनी है। उसके बाद सेकेंड यूनिट में है आपकी शैक्षिक प्रशासन के सिद्धांत। इसमें बहुत सारे सिद्धांत दिए गए हैं जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट सिद्धांत मैं आपको शो करूंगी जो आपके पेपर में पूछे जा चुके हैं, उन्हें तो आपको ज़रूर ही कर लेना है, बाकी जो बचेंगे आप उनको एक बार रीड आउट कर सकते हैं, इतने हार्ड वो नहीं है। थर्ड यूनिट में आपके दिया गया है conflict management in educational administration. इसको आप थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं, एक बार बस रीड आउट कर लीजिएगा क्या चीज़ें इसमें दी गई हैं, इतना डिटेल में आप इसमें नहीं जाइएगा। उसके बाद लास्ट यूनिट में आपका दिया गया है decision process in educational administration. इसमें पॉइंट वाइज कुछ चीज़ें दी गई हैं, यानी कि डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में क्या क्या पॉइंट्स आपके इंक्लूड करे जाते हैं, आप सिर्फ उन पॉइंट्स को पढ़ लीजिएगा, उतना आपके लिए काफ़ी रहेगा। उसके बाद फर्स्ट यूनिट यानी ब्लॉक फर्स्ट आपका कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद ब्लॉक टू में आ जाता है लीडरशिप इन एजुकेशन। अगेन इसकी फर्स्ट यूनिट यानी कि लीडरशिप का मीनिंग, नेचर और नीड आपको बिल्कुल पढ़ डालना है। डेफिनेटली यहाँ से रिलेटेड आपको एक क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएगा। नेक्स्ट नेतृत्व के सिद्धांत, अगेन ये भी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगा, आप इसे स्किप नहीं कर सकते हैं, आपको अच्छे से पढ़ लेने हैं। और उसके बाद यूनिट सेवन तो आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बाकी यूनिट्स में मैं गारंटी दूँ ना दूँ, इसमें से आपको गारंटी देती हूँ कि आपको एक क्वेश्चन देखने के लिए या दो क्वेश्चन देखने के लिए भी मिल सकते हैं लीडरशिप स्टाइल में से। तो इस यूनिट को भी आपको बिल्कुल डिटेल में कवर करना है। I mean to से कि आपको फर्स्ट यूनिट और आपकी सेवन यूनिट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर आपने अभी तक नहीं करी है तो इन दोनों यूनिट्स को अच्छे से कवर कर लीजिए। इस वाली यूनिट को आप थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं, सिर्फ पॉइंट वाइज इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट है एट्थ वाला मेजरमेंट इन लीडरशिप, इसको भी आप थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं, सिर्फ इसको पॉइंट वाइज देख लीजिएगा, क्वेश्चंस वरना आपको चॉइस में इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे। तो दोनों फिफ्थ यूनिट और सेवेंथ यूनिट इस वाले ब्लॉक में आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी। नेक्स्ट ब्लॉक थर्ड की साइड चलते हैं। ब्लॉक थर्ड में आपका दिया गया है एजुकेशनल प्लानिंग यानी कि शैक्षिक नियोजन के बारे में। अगेन हर यूनिट के देखिए, हर ब्लॉक की आपकी फर्स्ट यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट रहती है। जैसे कि आपने ऊपर देखा भी कि आपके जो कोर्स के आउटकम्स वो दिखाना चाह रहे हैं वो सब इसी से रिलेटेड है, तो आपको फर्स्ट यूनिट अच्छे से कर लेनी है। एजुकेशनल प्लानिंग की मीनिंग, इसके गोल्स और प्रिंसिपल्स। देखिए आपको पूरा थ्योरी नहीं रीड करनी होती, जो स्टूडेंट्स स्मार्ट वर्क करते हैं उन्हें पता है कि गोल्स और प्रिंसिपल्स के अंदर उन्हें इसके सिर्फ हेडिंग्स याद करनी है और उनके अंदर का जो भी मैटर होगा वो अपने लैंग्वेज में लिख सकते हैं, ठीक है। और उसके प्रिंसिपल्स को भी आपको ऐसे ही प्रिपेयर करना है। उसके बाद है अप्रोचेस ऑफ एजुकेशनल प्लानिंग, इसको आप थोड़ा सा स्किप कर सकते हैं या फिर इसमें कम टाइम अपना स्पेंड कर सकते हैं पढ़ने में। उसके बाद types and problems of educational planning, इसके अंदर शैक्षिक नियोजन के प्रकार एवं समस्याओं के बारे में बताया गया है।
तो आपके एजुकेशनल प्लानिंग में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं इस पूरी यूनिट में ये दिया गया है, जैसे कि आपकी फाइनेंस से रिलेटेड प्रॉब्लम होती हैं कई बार स्कूल्स के अंदर, और कई सारी कई बार पॉलिटिक्स को रिलेटेड भी चीज़ें होती हैं, सोशल प्रॉब्लम्स भी होती हैं। तो एक एक पॉइंट इनका आप पढ़ लीजिएगा, इसके क्वेश्चन पूछा जा चुका है तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट यूनिट आपके लिए रह सकती है, पर उतना डिटेल भी नहीं जाना है, सिर्फ आपको पॉइंट वाइज इसमें गो थ्रू कर लेना है। उसके बाद लास्ट है आपका इसके यूनिट, इसके अंदर ट्वेल्व यूनिट, जिसमें दिया गया है financial arrangement of five year plans of Indian education, यानी कि भारतीय शिक्षा की वित्तीय व्यवस्था एवं पंचवर्षीय योजनाएं। तो इसमें पंचवर्षीय वर्षीय योजनाओं को आप इसके ईयर्स के ईयर वाइज आप इसको थोड़ा थोड़ा देख लीजिएगा कि किस फाइव ईयर प्लान में फाइनेंशियल अरेंजमेंट किस टाइप से करा गया है। यहाँ से क्वेश्चन बना तो नहीं है डायरेक्टली, पर इस बार इसको कवर किया जा सकता है, तो इस यूनिट को भी आप एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद ब्लॉक फोर पर चलते हैं तो यहाँ पर आ जाता है आपका national system of educational administration. और गाइज अभी मैं आपको क्वेश्चंस भी शो करूँगी कैसे क्वेश्चंस आपके इन यूनिट से बन चुके हैं, तो उससे आपका थोड़ा आइडिया भी हो जाएगा क्यों मैं उन यूनिट्स को इंपॉर्टेंट बोल रही हूँ। उसके बाद यहाँ पर यूनिट थर्ड आ जाती है, थर्टीन आ जाती है, जिसमें कहा गया है educational administration in India. Again important आपका इंडिया का एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन आपके लिए रहेगा, इससे क्वेश्चन बन चुका है और एक नहीं रिपीटेड बार इसका क्वेश्चन आपका बना है कि educational in administration in India के बारे में आपको पूछा है। तो इसमें आपको करना क्या होगा कि एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन इंडिया में कैसे रहा है, पूरी थ्योरी और पॉइंट वाइज आप इसमें लिख सकते हैं, और किस तरह से इंडिया के अंदर एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन आया। पहले कोई एडमिनिस्ट्रेशन नहीं था, नॉर्मल चीज़ें ही, मतलब नॉर्मली इसको ब्रिटिश गवर्नमेंट का जब तक हमारे इंडिया पर अधिकार रहा था तब तक कोई एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कोई काम नहीं करा गया था। वो बहुत कम पैसा इस पर स्पेंड करना चाहते थे हमारे एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन पर, तो जिसकी वजह से इतना अच्छा इसमें वर्क नहीं हो पाया था। पर धीरे धीरे कर करके चीज़ें चेंज हुई और कहाँ से किस ईयर में चेंज हुई ये सब आपको इसमें पढ़ना पड़ेगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आपके लिए यूनिट रहेगी। उसके बाद educational administration in United States of America, Great Britain और जापान के बारे में दिया गया है। तो इन दोनों को, सॉरी, इसको और अमेरिका वाले को आप स्किप कर सकते हैं, आपको ब्रिटेन का पढ़ना पड़ेगा, सारा डिटेल में बिल्कुल भी नहीं जाना है, आपको सिर्फ ये चीज़ देख लेनी है कि यूनाइटेड अमेरिका यूएसए के अंदर क्या अच्छी चीज़ें हुई हैं एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन के क्षेत्र में, ब्रिटेन में क्या चीज़ें हुई हैं इसको लेकर के, और जापान का तो आप स्किप कर सकते हैं, बहुत कम चांसेस है कि ये आए, एक दो लाइन आप इसको देख लीजिएगा, वरना इतना इंपॉर्टेंट मेरी नज़रों में ये नहीं है क्योंकि इससे एक भी क्वेश्चन ना बना नहीं है। उसके बाद ये आपका फर्स्ट वाला यूनिट कंप्लीट हो जाता है गाइज, और वीडियो थोड़ी लेंथी हो जाएगी, इसके लिए मैं आपको इसी वाले सब्जेक्ट का जो आपका फर्स्ट पेपर है इसका सारा डिटेल क्वेश्चन भी दिखाने हैं क्योंकि अभी मुझे तो इसकी सारी डिटेल्स शो कर देती हूँ। उसके बाद अगर आपको सेकेंड पेपर की डिटेल्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स बताइएगा, मैं इसी तरह से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और आ, उसके क्वेश्चंस आपके लिए लेकर के आ जाऊंगी। और इस वीडियो को अच्छे से लाइक कर दीजिएगा क्योंकि काफ़ी टाइम लगा है सारी चीज़ें आपके लिए देखने में। तो चलिए अब मैं आपको क्वेश्चन शो कर देती हूँ इन वाले टॉपिक्स या इन यूनिट से रिलेटेड कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं।
तो देखिए आपके प्रीवियस ईयर पेपर्स में से पहले मैं आपको कुछ क्वेश्चन शो कर देती हूँ और ये पेपर मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है चैनल पर, मैं आपको शो कर दूंगी कैसे आपको इसको सर्च करना है। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि what are the various approaches to educational planning, what approach, which approach to educational planning is more appropriate for higher education specifically in India, justify your answer. तो जैसे मैंने आपको कहा कि आपको इनमें से पॉइंट्स पॉइंट्स पढ़ने हैं इन टॉपिक्स में से, तो देख लीजिए आपको सिर्फ मिक्स करके क्वेश्चंस को दिया गया है कि यहाँ पर पहले देखिए आपसे क्या पूछा गया, एजुकेशनल प्लानिंग के अप्रोचेस के बारे में इंपॉर्टेंट रहा आपके लिए। उसके बाद कौन सी इनमें से ज़्यादा अच्छी रहेगी हायर एजुकेशन के टर्म पर, पूरा बुक में इसको जस्टिफाई करके दिया गया, पूरा टॉपिक इस तरह से लिखा गया है आपके फर्स्ट यूनिट वाले में उसमें। उसके बाद इसको आपको जस्टिफाई करना है। तो इस तरह से क्वेश्चन शैक्षिक नियोजन से पूछा गया है। ऊपर आप देख सकते हैं लीडरशिप, जो मैंने आपसे कहा था इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, तो लीडरशिप से आपका क्या तात्पर्य है, इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये दिया गया। उसके बाद नेतृत्व के फीलर की प्रासंगिकता की व्याख्या कीजिए, ये आपका जो एक दिए गए हैं इसके अंदर साइंटिस्ट तो मैं नहीं कहूँगी, यहाँ पर जो दिए गए हैं आपके राइटर, ये उनका उनकी थ्योरी के बारे में आपको बताना था, ठीक है, लीडरशिप के। तो इसमें और भी काफ़ी सारे थ्योरीज दी गई हैं अलग अलग पर्सनस के द्वारा, तो आपको उन थ्योरीज को एक बार पढ़ लेना है कि उनसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। और मैं क्वेश्चन सिखाती हूँ आपको। सो गाइस ये वाला पेपर मैंने ऑलरेडी चैनल पर अपलोड करा हुआ है, प्रीवियस ईयर पेपर है ये 2021 का I think. तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, आपको ये पूरा पेपर का आपका टाइटल डालना है, education administration and management previous year paper, और उसमें आप चैनल का नाम डाल दीजिएगा आगे Vandana Classes Uprtou, या फिर आप चैनल पर जाने के बाद प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिए। प्लेलिस्ट में भी मैंने आपके काफ़ी सारे पेपर ऐड करे हुए हैं। इसके अलावा 2021, 2023 का भी नहीं, 2022 का रिसेंट पेपर जो था 23, आ, मुझे थोड़ा कन्फर्म नहीं हो पा रहा, 22 या 23 में से अभी रिसेंटली मैंने भी पेपर अपलोड करा है आपके एमए एजुकेशन का ही, तो आप वो पेपर्स भी देख सकते हैं। अब आपको मैं कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस दिखा देती हूँ कि आपसे क्वेश्चन इस बार कैसे बन सकते हैं जो आपको प्रिपेयर कर लेने चाहिए। चलिए आपके इसी सब्जेक्ट का अब हम प्रीवियस ईयर पेपर देख लेते हैं 2021 का, किस तरह से क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे, तो आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा। जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर मैंने आपको अपलोड कर रखे हैं चैनल पर, उनको भी आप एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, आपके सब्जेक्ट की पूरी प्रिपरेशन हो जाएगी, उससे बाहर आपको क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे। चलिए यहाँ पर देखिए कैसे पूछा गया था, explain the concept of decision making. Decision making के बारे में आपको बताना है, आपने देखा होगा आपके सिलेबस में दिया गया था, और कैरेक्टरिस्टिक्स बताने थे आपको गुड डिसीजन मेकर की। देखिए ये मैंने इंपॉर्टेंट नहीं कहा कि आप इसको लीव कर सकती है, क्योंकि चॉइस के अंदर ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। बाकी क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर लेंगे जो कि यूनिट्स इंपॉर्टेंट बनाई गई बताई गई है, उनमें से तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अब देखिए अभी जो मैंने टॉपिक्स बताए उसमें से कैसे क्वेश्चन बनाया, present a comparative analysis of educational administration of India. मैंने कहा आपके लिए इंडिया वाला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बाकी के सिर्फ पॉइंट्स वाइज आपको पढ़ने हैं। And United States of America वाला आपके लिए यहाँ पर पूछा गया है, तो आपको इंडिया का यहाँ पर डिटेल में बताना है और अमेरिका वाले के जो इंपॉर्टेंट मैंने कहा था पॉइंट वाइज उसको देख लीजिएगा, वो पॉइंट्स आपको लिख देने हैं जो भी आपने पढ़े होंगे। तो ये क्वेश्चन देखिए डायरेक्टली बना। उसके बाद सेक्शन बी आपका जो शॉर्ट क्वेश्चन के लिए रहता है, इसमें कैसे क्वेश्चन पूछा गया था, discuss the sources of income and expenditure of of expenditure in a school. School के बारे में इनकम और एक जो फाइनेंशियल, फाइनेंस वाली यूनिट है आपकी सब्जेक्ट के अंदर, उसमें ये, ये टॉपिक दिया गया है। स्कूल और कॉलेज का भी मैनेजमेंट करके दिया गया है। तो कैसे सोर्सेज होते हैं इनकम और एक्सपेंडिचर के स्कूल में, वहाँ से ये क्वेश्चन पूछा गया। अगर आपने ये पढ़ा भी नहीं है तो आप इसको बना करके अपने लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं, इतना कोई हार्ड इसमें नहीं रहा है। उसके आप बाद देखिए आप शॉर्ट्स में कैसे आपसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जो आपका सेक्शन सी उसमें शॉर्ट्स पूछे जाएंगे, तो आपके कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे। डिफ्रेंशिएट एडमिनिस्ट्रेशन एंड मैनेजमेंट के बारे में आपको डिफरेंस बताना था। अगर आपने इनके बारे में पढ़ा हुआ है तो आप आसानी से डिफ्रेंशिएट तो कर ही सकते हैं, और तो इनमें से क्वेश्चन देख आप देख सकते हैं, डायरेक्टली पूछे जाते हैं। नेक्स्ट मैंने कहा था आपको effective styles of leadership, styles of leadership को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, आपको क्वेश्चन डेफिनेटली इससे पेपर में देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर शॉर्ट्स में पूछा गया है, पूरे चांसेस इस बार आपसे लॉन्ग में भी पूछ लिया जाए। उसके बाद है what are the problems of educational planning, मैंने कहा था इससे आपका क्वेश्चन बन चुका है, तो ये आपको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। चलिए कुछ लॉन्ग क्वेश्चंस रह गए हैं इस पेपर के, वो और दिखा देती हूँ मैं आपको कि फर्स्ट सेक्शन में जो आपका 48 मार्क्स का रहता है उसमें किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए हैं। What you understand by educational administration, again मैंने आपको कहा था इनकी मीनिंग, इनकी इंपॉर्टेंस, ये सब आपको पढ़ लेनी है। तो यहाँ से हाफ क्वेश्चन ये बना। उसके बाद वेरियस प्रिंसिपल्स आपके इससे पूछ लिए गए हैं, तो अगर आप इनकी हेडिंग हेडिंग कर लेते हैं तो उसको यहाँ पर आप अपनी लैंग्वेज में आसानी से लिख सकते थे। उसके बाद आपकी various approaches to educational planning, again यहाँ से विभिन्न उपागम जो आपके दिए गए हैं उनको आप हेडिंग वाइज अगर आपने याद करा है तो उससे देखिए यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन बन चुका है। और फिर है आपका what do you mean by leadership, discuss the various theories of leadership. तो लीडरशिप की पूरी यूनिट आपके लिए इंपॉर्टेंट रही, यहाँ से उसकी थ्योरीज के बारे में पूछ लिया गया है, तो आप कोई सी भी थ्योरीज के अंदर डाल सकते हैं जो वेरियस वेरियस आपके पर्सनस की उसमें दी गई है। और ये पेपर भी मैंने ऑलरेडी अपलोड करा हुआ है चैनल पर, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे और यहीं से आपको कुछ क्वेश्चंस आपके पेपर में देखने के लिए ज़रूर मिल जाएंगे। जो सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं उन्हें ज़रूर प्रिपेयर कर लीजिएगा। सेकंड पेपर के भी अगर आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए तो कमेंट्स बताइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और बेस्ट ऑफ लक आपको आपके एग्जाम्स के लिए। मिलती हूँ आपसे ऐसे ही इंपॉर्टेंट नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.